इन दिनों शोशल मेडिया पर महिला डॉक्टर द्वारा इलाज के दोरान बच्ची के परिजनों को वेंटिलेटर की ववस्ता कराने का वीडियो काफी वाइरल हो रहा है बता दें सागर संभाग के आयुक्त मनोहर दूबे ने सागर के बुंदेल खंड मैडिकल कॉलिज में बुरी तरह से जली डेड़ साल की बच्ची अंशिका अहिरवार के इलाज में अलापरवाही भरतने के आरोप में जूनियर डॉक्टर जोती राउत को निलंबित किया गया है मामले में जाच के लिए आयुक्त के निर्देश पर अतिरिक्ट आयुक्त के नेत्रित्व में जाच समीति गठित की गई है और समीती 48 घंटे के अंदर जाच प्रतिवेदन प्रस्तुत करेगी पीडित परिवार के ब्रेजिंदर अहिरवार से मिली जानकारी के उनुसार उनकी भतीजी अंशिका घर में गर्म पानी गिरने से गंभीर रूप से जल गई थी जिसके बाद परिजन उसे BMC अस्पताल लेकर आए जहां डॉक्टोरों ने बच्ची की हलत गंभीर बताते और बच्ची को अस्पताल में भरती कर लिया दो पहर बाद जब बच्ची की तवियत विगड़ने लगी तो तो परिजन ने अधिक्षक कारयाले पहुँच कर वन वार्ड में डॉक्टर ना होने की बात बताई जिसके कुछ देर बाद जूनियर डॉक्टर जोती राउत ब दॉक्टर ने बताया कि वेंटी लेटर एक करोड रुपे का आता है अब यह हमारे पास नहीं है तो हम क्या कर सकते हैं इस बात पर पर परीजन और डॉक्टर में बहस हो गई जरा सुने डॉक्टर की ये बात जब यह सारा घटना करम बीमसी में चल रहा था उसी दौरान ब बच्ची का पोस्ट माटम कराया इसके बाद परीजनों ने होस्पिटल के भार प्रदर्शन किया और पुलिस में शिकायत कर बालिका का अंतिम संसकार कर दिया ब्रजेंदर अहिरवार ने आरोप लगाया कि आईसी ओ में वेंटी लेटर था और डॉक्टर बच्ची को वहा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पंजाबकेसरी.com को सब्सक्राइब करें अभिशेक माथूर पंजाबकेसरी दिल्ली माद बच्ची को पंजाबकेसरी चैनल कि दिल्ली हैं।